फल आशा त्याग शुभ काम करते रहिए, जही विधि राखे राम तही विधि रहिए। सीताराम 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 कहिए। ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है तो हमेशा याद रखना, जो खोया है उसका गम नहीं, जो पाया है वो कम नहीं। आप दुख पर ध्यान दोगे तो दुखी ही रहोगे, आप सुख पर ध्यान दोगे तो सुखी ही रहोगे। इन सब के बीच सबसे अच्छी और सबसे सच्ची बात, कर्म का कोई मेन्यू नहीं होता, जो सर्व करोगे वही रिजर्व करोगे। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्ते, सभी का वेलकम है मेरे चैनल nitu sweet home में। मैं नीतू सबका बहुत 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 ही स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो फ्रेंड्स, ये मॉर्निंग का पाँच बज गया और पाँच बजे हर रोज़ की तरह आज भी मेरा नींद खुल ही गया, क्योंकि मेरा आदत हो गया है। तो ठंड हो या फिर गर्मी हो, आदत होता है ना, माइंड सेट हो जाता है ना सुबह उठने का, तो बस उठ ही जाते हैं, नींद अपने आप से खुल। सबसे हेल्दी दिमाग, अगर आपका दिमाग आपका हेल्दी हो तो सारा शरीर का डिपार्टमेंट का बल्ले बल्ले होता है, सारा शरीर का डिपार्टमेंट हमारा अच्छे से काम करता है, सही ढंग से काम करता है। ये बात सही है ना। मैं ना बहुत ही ज़्यादा मैंने सोच के देखा, जब इतिहास हमारा ये इस बात के लिए तो इतिहास भी गवाह है कि जो दिमाग से काम करते हैं ना उनका कभी काम बिगड़ता नहीं है। हाँ, नहीं बिगड़ ही नहीं सकता। दिमाग के कंट्रोल में रहकर चलने से हमारा दिशा और दशा दोनों सही रहता है। तो बस दिमाग में माइंड मेकअप कर लेते हैं कि आज है पूर्णिमा, आज पौष मास का पूर्णिमा है, तो आज उठ के सारा काम हमें ऐसे निपटाना है, इतना बजे से उठेंगे तभी हमारा काम निपट पाएगा। तो सुबह का उठ गए, तो चलिए कुछ थोड़ा कुहासा का भी मज़ा ले लेते हैं। तो बस बहुत ज़्यादा कुहासा है फ्रेंड्स। तो बस आज है पूर्णिमा, पौष मास का पूर्णिमा है आज, और आज इस बहुत ज़्यादा काम हो ही गया है। थोड़ा सा झाड़ू पोछा भी डीपली करना पड़ा और हो गया। तो आज कुहासा इतना ज़्यादा, धूप तो है ही नहीं, तो खैर झाड़ू पोछा तो हो गया और बाहर का भी सारा काम हो गया और स्नान भी कर लिए। तो स्नान करने के बाद अब देखिए थोड़ा सा साफ़ किया है मौसम, शायद धूप निकल जाए। धूप यहाँ निकल जाता है, दोपहर होते होते धूप निकल ही जाएगा। तो चलिए पहले पूजा पाठ कर लेते हैं। और पूर्णिमा के दिन कुछ खास पूजा होती है, जो कि पूजा हम खुद तो करते ही हैं, जैसे डेली का पूजा होता है वैसे डेली का पूजा कर ही लेते हैं, लेकिन पूर्णिमा के दिन ना थोड़ा घर में जो पुरुष हैं, घर के जो मर्द हैं, उनसे भी थोड़ा पूजा करवाना चाहिए। ऐसे तो ठंड ज़्यादा है तो नहीं कर पाते हैं वो लोग, निमी के पापा नहीं उठते हैं जल्दी तो नहीं करते हैं पूजा, लेकिन मेरा तो पूजा पाठ हो गया था। और मेरा पूजा पाठ होने के बाद यहाँ हम सबसे पहले आ गए आग जलाने के लिए कि आग जला के थोड़ा सा तापेंगे, उसके बाद आगे का कुछ काम <laughs> करेंगे। तब तक निमी के पापा का भी स्नान हो रहा है, वो भी पूजा पाठ करेंगे, क्योंकि पूर्णिमा का पूजा ना थोड़ा सा उनसे भी करवाते हैं, बोलते हैं पूर्णिमा है तो आप भी कर ही लीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो बहुत ठंडा है, राधे राधे, जय ठाकुर जी की जय हो, राम राम सबको। और ये आज तो धूप भी नहीं निकल रहा है। जानते टाइम कितना हो गया? साढ़े आठ। और साढ़े आठ बज गए और अभी तक धूप का नामो निशान नहीं है। पहले तो आग तापेंगे, पूरा शरीर पहले गर्म करेंगे, उसके तो पहले सबसे पहले तो बस आग ताप के अपना शरीर गर्म करेंगे। और यहाँ देखिए फूल हम नहीं तोड़े थे, दो ही तोड़े थे। और ये देखिए बड़ा बड़ा सा गेंदा तोड़ के ले आए। इनको फूल तोड़ने में ज़रा भी कुछ नहीं लगता, फट से तोड़ के ले आते हैं। और इनका भी पूजा हो गया। वैसे पूर्णिमा के दिन घर के पुरुषों से ही पूजा करवानी अच्छी रहती है। पहले हम कथा सुनते थे पंडित जी को बुला के पूर्णिमा का पूर्णिमा, तो वही पंडित जी बताए थे कि कर लेना चाहिए पुरुष को, इनको भी बोलिए करने तो कर ले। इन तो इनको हम पूर्णिमा के दिन ज़रूर बोलते हैं कि आप पूजा कर लीजिए, तो ये कर लेते हैं। और यहाँ बना रहे हैं, पूर्णिमा है तो कुछ मीठा आज बनेगा, तो बस फटाफट से हम जल्दी से बना रहे हैं नाश्ता। आलू गोभी की सब्ज़ी और सूजी का हलवा बनाएंगे मीठे में, क्योंकि पूर्णिमा के दिन कुछ मीठा बनाना चाहिए। वैसे लोग बोलते हैं कि घर में कुछ मीठा बने तो शुभ माना जाता है पूर्णिमा के दिन। कुछ भी मीठा थोड़ा सा अभी कुछ भी बना दो हल्का फुल्का। तो यहाँ सूजी को ही, सिर्फ सूजी को ड्राई हम भून लिए थे कढ़ाई में, और उसके बाद इसमें हम डाल दिए फ्रेश मलाई। तो ये फ्रेश मलाई डाल दिए ना, तो ये हो जाएगा, खोया का भी काम करेगा और घी का भी काम करेगा। तो बस हो गया ना, सूजी में खोया और घी दोनों ही हो गया। और इधर हम आलू मटर और फूल गोभी का सब्जी बना ले रहे थे। बस जल्दी जल्दी बना रहे थे क्योंकि टाइम हो गया था, बहुत ज़्यादा हो गया था, साढ़े आठ पौने नौ हो गया था अभी। तो बस नौ साढ़े नौ बजे तक मुझे नाश्ता रेडी कर देना था, क्योंकि ये भी जाएंगे खाने का इंतज़ार में है कि खा के जाएंगे। तो बस, और इसमें थोड़ा सा हम इलायची कूट के डाल दिए थे ऐसे ही, और कूट के डाले। और देखिए कितना अच्छा से सूजी भुना है। इसको ऐसे ड्राई भी रख सकते हैं, गीला नहीं, इसमें पानी नहीं डालें, ऐसे ड्राई भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसमें पानी थोड़ा सा डाल देंगे, क्योंकि पानी डालने के बाद ना ये ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। वैसे किसी को सूखा भी अच्छा लगता है, तो खैर हम, और जानते हो इसमें हम ड्राई फ्रूट्स कुछ भी नहीं डाले थे, क्योंकि उतना जल्दी जल्दी में कौन डालता है, याद नहीं रहा ड्राई फ्रूट <laughs> डालने का, तो बस ऐसे ही बना दिए हलवा सूजी का। और हल, सूजी का हलवा बनाने के बाद जब पूरा बन गया, तैयार हो गया, उसके बाद हम इसमें देसी घी थोड़ा सा डाले हैं। देसी घी का जब इसमें स्मेल आता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। और इसको ढक दें, जब इसको खाने के लिए उघारेंगे, निकालेंगे, तो देसी घी का जब स्मेल आएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये हमारा फटाफट से नाश्ता तैयार हो गया था सुबह का। बस हम लोग सुबह का नाश्ता कर लेते हैं, हम लोग जल्दी ही खा लेते हैं क्योंकि बन जाता है तो खा लेते हैं। और खा लिए थे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आज का ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा होगा तो ज़रूर कमेंट करना। फिर मिलते हैं, टाटा, सी यू.